दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास कार्यक्रम फेस टू फेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि बीजेपी देश और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा युवा भी उससे उसके साथ जुड़े हुए हैं। और आज हमारे साथ बीजेपी के युवामोर्चा के नवी मुंबई जिलाध्यक्ष दत्ता घंगाले साहब मौजूद हैं। आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर बीजेपी देश की सबसे लोकप्रिय पार्टी क्यों है, उसके विकास का एजेंडा क्या है, नवी मुंबई में बीजेपी का अस्तित्व क्या है और मनपा चुनाव को लेकर किस तरह की रणनीति तैयार हो रही है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आ, सबसे पहला सवाल आपसे यही पूछना चाहेंगे कि जैसा कहा जाता है कि बीजेपी दुनिया की सबसे बड़ी और लोकप्रिय पार्टी है और खासकर युवा उससे ज़्यादा पसंद करते हैं। आप खुद युवा, वो युवामोर्चा के जिलाध्यक्ष हैं, क्या इसके पीछे एजेंडा है, क्या ऐसी चीज़ है, क्या ऐसा इंस्पिरेशन है जिससे बीजेपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोग पसंद करते हैं?
आप देखिए, आपके सवाल में ही इसका जवाब छिपा हुआ है।
हम्म,
क्यों बीजेपी को ज़्यादा लोग पसंद करते हैं? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा वो युवाओं से जुड़ी है।
हम्म,
युवाओं को मुख्य प्रवाह में लाने का काम जो है ये भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा कर रही है।
हम्म,
और इसके जो नेता है, अभी इस देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, उनकी उम्र कितनी भी हो जाए लेकिन उनके विचार जो है वो 17 से 30 के युवाओं को आकर्षित करने का काम उनके विचार करते हैं। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी के युवा ही नहीं तो जो जनता है उसके साथ जुड़ी है, उनको एक विश्वास है कि इस देश को आगे लेके जाने का काम। अभी देखिए, हाल में अफगानिस्तान का किस्सा हुआ और वहाँ के राष्ट्रपति भाग गए, लोगों में घबराहट मची, तो एक विश्वास देने का काम नेता का होता है। और आज भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने ये देश को विश्वास दिया है कि मेरा भारत मजबूत है, मेरा हिंदुस्तान मजबूत है। इसके लिए युवा और जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हम्म, हम्म। आप लोग अक्सर कहते हैं, मतलब मैं पार्टी की बात कर रहा हूं कि बीजेपी अक्सर कहती है कि सबका साथ सबका विकास, लेकिन जो आपके विरोधी हैं वो कहते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बीजेपी उद्योगपतियों की पार्टी है, कारोबारियों की पार्टी है और इसलिए ये महंगाई बढ़ रही है, आम जनता की उसको चिंता नहीं है। क्या कहना चाहेंगे सर आप?
नहीं, आम जनता की चिंता, विरोधी तो उनकी बात करते ही है, विरोधी उनका मतलब क्या बोलते हैं, उनको चिल्लाने का काम करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन आज देखो 25 दिन का अधिवेशन, आ, आ, केंद्र का अधिवेशन हुआ, उसमें तो अधिवेशन में विरोधी तो सिर्फ हल्ला मचा रहे थे, पेगासस पेगासस एक ही मुद्दा लेके बैठ गए थे, लेकिन यहाँ की कोरोना की स्थिति, इनको ये बात सदन में करनी चाहिए।
हाँ, यस, हाँ।
दूसरी बात, महंगाई के लिए क्या ये आ, बात करते हैं। आज मुझे ये बताओ कि जिस पैमाने पे ये जमीन के झूठे रेट, झूठे जो शुल्क इन्होंने बढ़ाए थे आ उस टाइम पे आम आदमी घर नहीं ले सकता था। आज आप घर लेने जाएंगे तो सिक्स परसेंट से लेके होम लोन का रेट चल रहा है, इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा है। जो तेरह परसेंट, ग्यारह परसेंट, चौदह परसेंट इनके सरकार में था, छोटा आदमी अपना घर नहीं ले सकता था। आज प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पाँच पाँच लाख रुपया लाभार्थियों को मिल रहा है और जो लोन का दर है वो कम हो रहा है, कम होने की वजह से ज़्यादा तरीके से लोन ले रहे हैं।
मिल रहा है, हाँ, यस।
तो महंगाई की बात, दाल रोटी ठीक है कि किसान को भी उनका रेट मिलना चाहिए, ये सब चीज़ें हैं, उनका समन्वय बनने का काम ये सरकार कर रही है। लेकिन विरोधियों की ये जो छुटपुट रणनीति है चिल्लाने की, एकदम झूठी है। और सबका साथ सबका विकास के तौर पर आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र जी मोदी और महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है।
एक चीज जो देखने के लिए मिलता है कि जिस तरह से यूथ विंग दूसरे पार्टियों की उभर कर सामने आती है, उस तरह से बीजेपी की यूथ विंग अभी उभर नहीं पाई है। क्या कारण मानते हैं? जैसे आप कांग्रेस का देखेंगे तो यूथ कांग्रेस काफी सक्रिय नजर आती है, मनसे का देख लीजिए, दूसरी पार्टियां, लेकिन बीजेपी के की जो यूथ विंग है वो पूरी तरह उभर नहीं पाती है। क्या आप इसे मानते हैं कि बड़े नेता ज्यादा हैं इसलिए यूथ विंग उतनी उभर नहीं पाती है कि कुछ और कारण है इसके पीछे?
नहीं, ये मैं इस बात का खंडन करना चाहूँगा, क्योंकि भारतीय जनता युवा मोर्चा उभर नहीं पा रहा, ये गलत है।
हाँ।
आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी जी सूर्या अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं और अच्छे पैमाने पर अगर युवाओं को संधि दी जाती है तो भारतीय जनता पार्टी में दी जाती है।
हम्म।
एक एज लिमिट तय है कि इतना ही एज का युवक युवामोर्चा का अध्यक्ष बन सकता है। ये दूसरी पार्टी में नहीं है। आप दूसरी पार्टी में देखेंगे पचास का हो गया तो भी युवामोर्चा में काम कर रहा है। अभी मैं किसके ऊपर यहाँ पे नाम लेके टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा। आपका बाइफार्केशन करेंगे आप, आप उसके ऊपर जानकारी लेंगे तो आपको पता चलेगा। दूसरी बात क्या है कि यहाँ के युवाओं को सिर्फ हल्ला मचाना और शोर करना यही युवाओं का काम नहीं है। युवाओं को एक व्यासपीठ देने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। उसके लिए अभी मनसे में जो भी आपने नाम लिया, तोड़फोड़ कर करके युवाओं के ऊपर गुना दाखिल करने का काम पार्टी का है क्या? उनके ऊपर गुनेगारी सिक्का लगाने का काम किसी पार्टी का है क्या? तो नहीं है। युवाओं को रोजगार के माध्यम से काम देना है, युवाओं को सबका साथ सबका विकास के साथ जुड़ना है। और आप नवी मुंबई में देखेंगे, आप नवी मुंबई में ये दावे के साथ मैं कहता हूँ, जब से ये युवामोर्चा की जवाबदारी जिम्मेदारी मुझे मिली, तब से इस नवी मुंबई में दो दो युवामोर्चा के मेलावे भारतीय जनता युवामोर्चा के हुए।
यस।
आप मुझे एक बात एक भी उदाहरण बताइए जहाँ पे युवा सेना का मेलावा हुआ है, एनसीपी का मेलावा हुआ है या और किसी पार्टी का मेलावा हुआ है। यहाँ पे सिर्फ मेलावे हुए हैं तो भारतीय जनता युवामोर्चा के हुए। तो इसके लिए युवामोर्चा नवी मुंबई में भारतीय जनता पार्टी के साथ बड़े पैमाने पे जुड़ा हुआ है।
आप अगर देखें तो नवी मुंबई में दो विधानसभा क्षेत्र हैं और दोनों में बीजेपी के विधायक हैं। एक तरफ गणेश नाइक जी हैं और दूसरी तरफ मंदाताई म्हात्रे हैं।
दो दो विधायक होने के बावजूद भी आपको नहीं लगता कि आज भी जो तमाम जो बड़ी समस्याएं हैं जो लंबे समय से लंबित पड़ी हैं, जैसे पीएपी की समस्या है, रीडेवलपमेंट का मामला है, गर्जेपोटी घरों का मामला है, आपको लगता है कि अभी भी इसको इसको ज़्यादा वक्त लग रहा है इसका समाधान होने में? आप इसे किस किस नज़रिए से देखते हैं? क्या वजह है कि आज तक इसका समाधान नहीं हो पा रहा है?
नहीं, कैसे है कि आदरणीय मंदाताई म्हात्रे 2014 से जनता में से चुन के आए, उससे पहले भी वो विधायिका एमएलसी थी।
विधायिका रही, हाँ हाँ।
नाइक साहब तो काफ़ी बड़े पैमाने पैमाने पे इस काफ़ी लंबे टाइम से इस शहर का नेतृत्व कर रहे हैं। और देखा जाए तो समस्याएं कभी ख़त्म नहीं होती, समस्याएं कभी ख़त्म नहीं होती, समस्याएं रहती, उनको सुलझाने का काम नेताओं का है।
हम्म।
और ये लंबे टाइम से ये शहर का जो समस्या सुलझाने का काम हमारे ये नेता कर रहे हैं। जैसे कि मैंने कहा कि समस्याएं नहीं सुलझती है, तो मैं एक छोटा उदाहरण देना चाहता हूँ। एक गांव था, गांव के इधर नदी थी, उधर रास्ता जाने को नहीं था और वहाँ पे गांव में जैसे मेला होता है, वो मेला एक टाइम पे रहता है, तो उधर नदी में से रास्ता जाने को नहीं था। जब नेताजी मंत्री जी, एक मंत्री जी उधर गए तो गांव वालों ने मांग की कि हमें यहाँ से अच्छा पुल होना चाहिए। तो नेताजी बोले अगले साल तक मैं इसको बनवा दूंगा, तो वो बन दिया, बना दिया उन्होंने। दूसरे टाइम आए, बोले देखो रास्ता बना दिया, तो ये बोले पुल बना दिया, तो गांव वाले बोले नहीं नहीं पुल तो बना दिया, लेकिन ये पुल के ऊपर से गाड़ी नहीं आ रही, हमको चल के आना पड़ रहा है, दो किलोमीटर का रास्ता है। तो उन्होंने वो गाड़ी का बंदोबस्त किया, गाड़ी आ गई तो गांव वाले बोले देखो नेताजी आए, उनका स्वागत किया, बोले गाड़ी तो आ गई लेकिन टिकट के बहुत पैसे ज़्यादा है, उसको कम करवाए।
ज़्यादा है।
तो समस्याएं, मेरा कहने का ये उदाहरण देने का अर्थ ये था कि समस्याएं खत्म नहीं होती, तो बड़े पैमाने पर नवी मुंबई पे जो समस्या आती रहती थी उनको सुलझाने का काम किया है। मंदाताई मात्र गरजेपोटी घर, अभी आप देखें मालमत्ता कर का विषय था, उन्होंने सुलझा दिया है।
हाँ बिल्कुल।
ढाई एफ एस I, जो एफ एस I लंबे समय से पेंडिंग था, तो ढाई एफ एस I आया है, और उसमें कुछ त्रुटि है तो वो ये प्रशासन के माध्यम से लाल फीत का कारोबार है, आप समझते हैं, तो उसको सुलझाने का काम हो रहा है।
पेंडिंग थी, हाँ। हाँ हाँ, यस यस।
अच्छे नेतृत्व में ये काम चल रहा है और जो भी समस्या है सुलझाने का काम हमारे आदरणीय दोनों विधायक कर रहे हैं।
आज आप देखेंगे तो बूथ की मीटिंग चल रही है भाजपा की, लेकिन दोनों विधायक अलग-अलग अपना-अपना काम कर रहे हैं। इस तरह का जब मतभेद आप देखते हैं तो आपको क्या लगता है इसे दूर करना चाहिए? चूंकि आप भी जिलाध्यक्ष हैं, एक अहम जिम्मेदारी आपके पास है संगठन की, और जब इस तरह से नेता अलग-अलग अपना-अपना काम करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका असर पार्टी के ऊपर पड़ता है, कार्यकर्ताओं के ऊपर पड़ता है, उनके मनोबल पे पड़ता है। आप क्या सोचते हैं?
देखिए, आपने अच्छा लफ्ज़ यूज़ किया कि दोनों नेता है, दोनों की एक ताकत है और ये मिलके भारतीय जनता पार्टी की ताकत है।
हम्म। बिल्कुल।
आपने एक लफ्ज़ यूज़ किया कि मतभेद, यही बात है, मतभेद हर पार्टी में होते रहेंगे, लेकिन मनभेद नहीं है।
हम्म।
मतभेद बैठ के सुलझाए जा सकते हैं, मनभेद नहीं है। और दूसरी बात ये है कि हर एक को वो, वो बूथ रचना में ये मिलना चाहिए और दोनों का कोई मतभेद नहीं है और मनभेद भी नहीं है। एक साथ बैठ के इसको सुलझाने का काम हमारे बूथ अभियान का नाम ही है श्यामा प्रसाद मुखर्जी समर्थ बूथ अभियान। तो ये बूथ अभियान जो है एकदम समर्थ हो जाएगा दोनों विधायक के नेतृत्व में।
आप नवी मुंबई युवामोर्चा को बढ़ाने की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं, कैसे आप इसको आगे बढ़ा रहे हैं? जैसा आपने खुद कहा कि दूसरी पार्टियों की अपेक्षा दो बार युवामोर्चा के नेतृत्व में यहाँ बड़े सम्मेलन हो चुके हैं, ऐसे में आगे की रणनीति क्या है? क्योंकि मनपा चुनाव आ रहे हैं, युवाओं की सहभागिता सबसे ज्यादा इसमें संभवता रहेगी चुनाव में, तो ऐसे में युवामोर्चा की जिम्मेदारी किस तरह की होगी?
युवामोर्चा देखिए, अभी जो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी समर्थ बूथ अभियान चल रहा है, हर एक बूथ में हर एक बूथ में दस युवाओं को हम जिम्मेदारी दे रहे हैं। ये इस नवी मुंबई में दोनों विधानसभा मिलके 800 के ऊपर बूथ है, तो 800 के हर एक बूथ पे 10 युवा, और इनको हमने नाम दिया है युवा वॉरियर। जो युवा वॉरियर है वो युवा वॉरियर उस बूथ में जाके जो युवा है उनको संगठित करने का काम युवामोर्चा की तरफ से करेगा। और ये आगे की रणनीति है, सिर्फ नवी मुंबई मनपा चुनाव की रणनीति नहीं है। इस इस माध्यम से उन युवाओं की समस्याएं जानने का, उनकी समस्याएं सुलझाने का काम भारतीय जनता युवामोर्चा आ, करने वाला है। बहुत सारी रणनीति है, कुछ रणनीति हम कैमरे के सामने भी नहीं बता सकते, उसी की इसीलिए तो उसे रणनीति कहा जाता है, लेकिन युवाओं के लिए बड़े पैमाने पर हम काम कर रहे हैं।
यस, हाँ, हाँ। महानगर पालिका चुनाव को लेकर महाविकास आघाड़ी के दलों की आपने खुद ही सुनी होगी उनकी जो उनकी जो बयानबाजी है। उनका कहना है कि महानगर पालिका में भगवा लहराएगा, शिवसेना कहती है, कांग्रेस कहती है कि हाथ का पंजा लहराएगा, एनसीपी का अपना दावा है, बीजेपी का भी दावा है कि यहाँ पर फिर से बीजेपी जीतेगी। एज ए एक रिस्पॉन्सिबल पदाधिकारी आपका ऑब्जर्वेशन क्या कहता है कि क्या वाकई महाविकास आघाड़ी तीनों अगर एक साथ आते हैं तो ये ताकत ज्यादा चुनौतीपूर्ण बन जाएगी बीजेपी के लिए, या वाकई बीजेपी जीतेगी?
नहीं, वाकई बीजेपी जीतेगी, उसमें कोई संदेह नहीं है। इसका महत्वपूर्ण कारण है तीनों ताकत एक साथ आगे। महाराष्ट्र ने इसका एक उदाहरण देखा है, पंढरपुर विधानसभा में देखा, बाय पोटनिवडणूक हुई, बाय इलेक्शन हुआ, उसमें भी तीनों पार्टियां एक थी।
हम्म,
इस राज्य के आदरणीय उप मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि कोई माई का लाल हमको नहीं हरा सकता, लेकिन वो माई का लाल भारतीय जनता पार्टी ने उनको दिखा दिया, हरा दिया। नवी मुंबई में भी ऐसा ही होने वाला है। यहाँ पे मैंने जैसे कहा 2014 में आदरणीय विधायिका मंदाताई जी म्हात्रे, इधर भारतीय जनता पार्टी का पंचम पहले ही रहला दिया था। उसके बाद में आदरणीय इस शहर के लोक नेता आदरणीय गणेश नाइक साहब भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हैं और उनके ऊपर इस नवी मुंबई की जनता ने वारंवार विश्वास रखा है।
यस।
जब मंदाताई और आदरणीय दादा ये एक साथ इस नवी मुंबई में लड़ेंगे तो ये ऐसी बहुत सारी छुटपुट छुटपुट ये तीनों पार्टियां, ये हम गर्व से नहीं कह रहे, ये हमारा आत्मविश्वास है। ये आत्मविश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी का परचम इस नवी मुंबई महानगर पालिका के ऊपर ही फिर से लहराएगा।
आप युवा जिलाध्यक्ष होने के होने के साथ साथ आप अपने वार्ड में भी एक सौ जो ग्यारह आपका वार्ड है उसमें आप लंबे समय से काम कर रहे हैं। तमाम नागरिक समस्याएं हैं जिसे लेकर आपने बीच में भी उठाया था, कोरोना काल में आपने तमाम काम किए। वार्ड की जो स्थिति है किस तरह की है, कितना वहां पर विकास की जरूरत है आपको लगता है?
नहीं, वार्ड में विकास की काफ़ी पैमाने पे ज़रूरत है। जैसे छोटे छोटे जो ज़रूरतें हैं वो वहाँ पर नहीं है, लेकिन गार्डन्स है उसको डेवलप नहीं किया गया है। समाज मंदिर है, समाज मंदिर को, समाज मंदिर का एक ऐसा वार्ड है जिसमें समाज मंदिर ही नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
काफ़ी सारी जगह उधर बैलेंस है, सड़कों की जगह है, आ, कुछ सोशल फैसिलिटी के प्लॉट्स है जो नवी मुंबई महामनपा के पास है, लेकिन वो नहीं हो रहे।
हाँ।
फुटपाथ फुटपाथ की हालत देखेंगे तो सड़कों के टाइम पे बनाए गए फुटपाथ है जो रिपेयर नहीं हो रहे। काफ़ी मतलब जो वाटर मीटर और गटर ये महानगर पालिका के प्रमुख काम है। ये तो मैंने छोटे छोटे काम गिनवा दिए। इसके अलावा कुछ बड़ा वहाँ पे आ सकता है क्या? जैसे हमारे वार्ड से आगे डीपीएस स्कूल है, वहाँ पे जो लोग जाते हैं, एनआरआई में कुछ लोग जाते हैं तो रोड का एक्सीडेंट बढ़ने का काम हो रहा है।
हम्म। यस।
जैसे एक सौ वार्ड नंबर 110 में एक अंडरपास हुआ, वैसा अंडरपास इधर से क्यों नहीं हो रहा है?
111 में, हाँ।
111 में जो डीपीएस पाम बीच से उनको बार बार रास्ता क्रॉस करना पड़ता है, वो रोड क्रॉसिंग की वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं, तो वो नहीं हो रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो बड़े बड़े काम जो है, जैसे हम चाहते हैं कि स्विमिंग पूल, जैसे स्विमिंग पूल हमारे वार्ड में हो, नवी मुंबई में ऐसा कोई, ऐरोली में अभी एक एस्टीमेट चल रहा है, लेकिन बेलापुर या किधर ऐसा नहीं दिख रहा है, तो ऐसे ये वार्ड में हो जाए।
हम्म। हाँ जी।
बहुत सारा काम है जो वार्ड में हमें करना है।
किस तरह की चुनौती आपको वहां पर दिख रही है?
चुनौती आप देखा जाए तो ऐसे हम ये नहीं कह सकते कि इनकी चुनौती चुनौती हमारी ये है कि हम लोगों के मन में अपना घर करें, यही हमारी चुनौती है। बाकी विरोधियों की चुनौती को हम चुनौती नहीं मानते।
एक समर्पित कार्यकर्ता, एक निष्ठावान पदाधिकारी होने के नाते मैं आपसे एक जानना चाहता हूं कि दूसरी पार्टियों से क्या सीखने लायक है जो बीजेपी को यहाँ नवी मुंबई में अपनाना चाहिए, जिससे संगठन और पार्टी दोनों की छवि और भी मजबूत हो जाए।
नहीं, अभी जैसे देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी से ही दूसरे पार्टियों को सीखना चाहिए। इसका महत्वपूर्ण कारण है कि भारतीय जनता पार्टी एक शिस्तबद्ध पार्टी है, उनको जिस चौखट में रखा है उसी इस पे चलने वाली पार्टी आपने भी देखा रहेगा। भारतीय जनता पार्टी का ढांचा छोड़ के भारतीय जनता पार्टी कभी ही किसी को अलाउ नहीं करती है। ये भारतीय जनता पार्टी की खासियत है। संगठन सर्वोपरि, ये भारतीय जनता पार्टी का मंत्र है और यही भारतीय जनता पार्टी का मंत्र अलग पार्टियां ले रही है। आज अलग अलग पार्टियों का सम्मेलन, आपने एक मनसे का जिक्र किया था, आज महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का तेरह साल से काफ़ी, मैं भी उस पार्टी से जुड़ा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म।
तेरह साल में उस पार्टी का पहले बूथ सम्मेलन हुआ जो गोरेगांव में हुआ।
हम्म बिल्कुल, हाँ।
तो भारतीय जनता पार्टी से और बाकी पार्टियां भी जो हमारे साथ सरकार में थी, उन, उन्होंने भी ये बूथ अभियान चलाया है। तो वो किसका देख के चलाया है? तो भारतीय जनता पार्टी से ही बाकी पार्टियों को सीखने की जरूरत है। भारतीय जनता पार्टी को किसी से सीखने की जरूरत नहीं, क्योंकि इनका संगठन सर्वोपरि, ये नारा ही सब कुछ बता देता है।
आखिरी सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, चूंकि नवी मुंबई महानगर पालिका चुनाव एकदम से नज़दीक आ रहे हैं, सारी तैयारियां चल रही हैं, रणनीतियां चल रही हैं, ऐसे में आप अपने वार्ड को, वार्ड नंबर 111 को किस रूप में अगले पाँच सालों में देखना चाहते हैं और आप जनता के लिए किन पांच कार्यों को प्रमुखता से आप करना चाहते हैं?
जैसे कि मैंने बताया कि अलग जो जो भी नया, मतलब मराठीमध्ये आम्ही म्हणतो जे जे नवं ते मला प्रथम हवं, तो ऐसा वार्ड मैं बनाना चाहता हूँ। जो नया है वो मुझे पहला चाहिए और उसमें वार्ड का विकास हो, एक अलग उदाहरण मैं उस वार्ड का रखना चाहता हूँ।
वहाँ के वार्ड 111 की जनता को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, आप अपने लिए क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं यही अपील करना चाहूँगा वार्ड नंबर 111 की जनता को, आप दत्ता घंगाले को न देखिए, अश्विनी घंगाले को न देखिए, देखिए कि वार्ड के लिए बेहतर आदमी कौन है। और सही पर मैं तो वोट मांगने आऊँगा ही, वोट मांगना हमारा काम है, लेकिन सही आदमी के पास वोट जा रहा है कि नहीं, अपना काम करेगा कि नहीं, वो काम करने वालों को वोट दो। चाहे दत्ता घंगाले काम नहीं कर सकता ऐसा आपका मानना है तो उसको वोट मत दो। लेकिन यही अपील करना चाहूँगा वार्ड नंबर 111 की जनता को, जो काम करने वाला है, जो ये कोरोना काल में हमेशा से रोड के ऊपर रहा है, जनता के साथ रहा है, कौन रहा है? वैसे तो पाँच दिन में बहुत सारे लोग आते हैं और हज़ार पाँच सौ में वोट खरीदने की बात करते हैं, तो ऐसे लोगों को उनकी जगह, उनकी औकात दिखाने का काम 111 की जनता ने करना चाहिए।
आ, सर बहुत बहुत थैंक यू, आपने मेरे तमाम सवालों का जवाब दिया। जैसा आप सुन रहे थे कि बीजेपी के युवामोर्चा के नवी मुंबई जिलाध्यक्ष दत्ता घंगाले जी को आपका आपका जो विजन है, आपकी जो मंशा है कि वार्ड नंबर 111 में ऐसा बेहतर विकास हो जो सबके काम आए और सबके खुशहाली, सबके समृद्धि के लिए उसका उपयोग हो सके। हम उम्मीद करते हैं कि 111 की जो जनता है वो इनके विजन को जरूर सपोर्ट करेगी। आज की बातचीत में बस इतना ही, दीजिए हमें इजाजत, लेकिन ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए खबरों का नया अड्डा tv1india। नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताज़ा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।